हाई फ्रेंड्स आप सभी का मेरे चैनल पर स्वाकत है आज हम बनाने जा रहे हैं मूंग दाल मूंग दाल की ये रेसिपी मैंने बेंगॉली स्टाइल में बनाया हुआ है जो आपको बहुत ही पसंद आएगा तो चलिए अब हम सुरू करते हैं इस रेसिपी को इस रेसिपी के लिए सबसे पहले हम लेंगे मूंग दाल, प्याज और हरे मटर इसके साथ हम लेंगे हरे मिर्च, धनिया पत्ता, टमाटर, सरसुतेल, गरम मसाला, हल्दी, नमक और चीनी, तेज पत्ता, नारियल और काजू तो सबसे पहले हम एक बरतन लेंगे और उसमें डालेंगे मूंग दाल, मूंग दाल को हमें ड्राइरोष्ट करना है, तो यहां मैंने गैस के फ्लेम को मेडियम रखा है और इसे दो से तीन मिनट तक इसी तरह से कंटिन्यू चलाते हुए ड्राइरोष्ट कर लोंगी, इसके बाद हम वापस इसी बरतन में 3 कब पानी लेंगे, गैस के फ्लेम को हम फ्ल रखेंगे ताकि पानी अच्छे से बकालेए, इसके बाद हम धूले भूड पहले मूंग दाल ढाल देंगे अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकाएंगे, मिक्स करें, हल्दी डाले और धक्कन लगाके दाल को अच्छे से पका लें पीच पीच में हम स्पून की सैता से इसे मिक्स करते रहेंगे देखिए दाल हमारा अच्छे से सॉफ्ट होना शुरू हो चुका है अब हमारा दाल अच्छे से पक चुका है तो चलिए हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे तो चलिए हम वापस एक बर्तन लेंगे और उसमें डालेंगे सरसो का तेल, आप चाहे तो यहाँ घी का भी यूज़ कर सकते हैं तेल को गरम होने दें, इसमें डाले तेजपता और कटे हुए हरी मिर्च, मिक्स करें मिक्स करेंगे, एक मिनिट तक हम इसे मिडियम फ्लेम पे इसी तरह से पकाएंगे इसके बाद हम इसमें डालेंगे कटे हुए प्याज, मिक्स कर दे, मिडियम फ्लेम पे हमें प्याज को सॉफ्ट होने तक फ्राई करना है अब आप देख सकते हैं कि प्याज हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है तो चलिए अब हम इसमें डालेंगे कटे हुए नारियल और टमाटर तो देखिए इसे भी हमने इसमें डाल दिया है तो हम इसे मिक्स कर लेते हैं और इसे भी थोड़ा सॉप्ट होने तक पका लेते हैं स्पून की सैता से इसे मिक्स करते रहें बीच-बीच में चलाते जरूर रहिएगा तो आप देख सकते हैं तो माटर भी हमारा अच्छे से सॉप्ट हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे नमक मिक्स करेंगे इसके बाद हम इसमें डालेंगे हरे मटर यहां पर मैंने स्टोर किया हुआ हरे मटर यूज किया है आप चाहे तो फ्रेस मटर भी यूज कर सकते हैं मिक्स करें अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला गैस की फ्लेम को हम स्लो और देंगे दो मिनिट तक हम इसे इसा तरह से पकाएंगे इसके बाद हम इसमें डालेंगे कटे हुए धनियापत्ता mix करेंगे अब हम इसमें डालेंगे उबले हुए moon dal तो यहां मैंने सारा डाल अच्छे से इसमें डाल दिया है इसके बाद हम इसे mix करेंगे और gas की flame को medium कर देंगे अब हम इसमें डालेंगे चीनी यहां मैंने चीनी डाल दिया है इसे mix करें अब 5 मिनट तक हम इसे मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे और हमारा ये डाल बन के तयार हो चुका है तो फ्रेंट्स आप भी इस रेसिपी को जरूर ट्राई करेगा बहुत ही टेस्टी रेसिपी है तो ये देखिए फ्रेंट्स पांच मिनट हो चुका है दाल भी अच्छे से बॉल्ड हो चुका है अब हमारा दाल बन के अच्छी तरह से तयार हो चुका है चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्रेंट्स और फैमली के साथ जरूर सेयल करिएगा